हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का chapter pair of linear equation in two variable exercise 3.4 question number आज हम लोग टू देखेंगे, टू का फाइव। तो Question No.2 हम लोग क्या करा था, हम लोग को क्या नहीं, जो प्रॉब्लम दिया उसको हम लोग क्या निकालना था, pair of linear equation form में लिखना था और उसे एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना था। चलिए देखते Question No.5 क्या करा है। टू का five, a lending library has a fix charge for the first three days and an additional charge for each day. Therefore, Sarita paid 27 rupees for a book kept for 7 days, while Suzy paid 21 rupees for the book she kept for 5 days. Find the fixed charge and the charge for each extra day. ठीक है स्टूडेंट, तो चलिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग को क्या करा वो देखिए। आ, एक लाइब्रेरी है जो क्या करता है, बुक को क्या करता है, उधार में देता है, ठीक है। और उसके क्या करता है, आ, आ, तीन दिन तक के क्या होता है, फिक्स चार्ज रहता है, ठीक है। तीन दिन के लिए क्या होता है, फिक्स चार्ज होता है, और उसके बाद जो दिन होता है उसका क्या होता है, एक्स्ट्रा चार्ज लगता है, ठीक है। आ, इसमें क्या करें, जो सरिता है वो सत्ताईस रुपये जमा करती है और एक बुक क्या करती है, लेती है सेवन डेज के लिए, ठीक है। और जो सूजी है वो twenty one rupee, twenty one rupees क्या करती है, पेड करती है और बुक लेती है कितना दिन के लिए, फाइव डेज के लिए। तो हम लोग को फाइंड करना है कि फिक्स चार्ज कितना है और जो एक्स्ट्रा चार्ज है, मतलब कि पर डे का जो चार्ज है वो कितना है, ठीक है। जो यहाँ पे लिखा था charge for each extra day, मतलब एक्स्ट्रा डे का चार्ज कितना और फिक्स चार्ज कितना, ये पूछ रहा है हम लोग से। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग को जो निकालना रहता है हम उसी को लेट कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे लेट कर लेंगे, let the fix charge, fix charge कितना, let the fix charge x मान लिए, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, and the charge for each extra day, extra day में कितना लेता है, वाई मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए जो सरिता है वो कितना रुपया देती है, ट्वेंटी सेवन रुपये देती है, ठीक है, सेवन डेज के लिए। तो देखिए फिक्स चार्ज कितना लगेगा उसका, एक्स रहेगा, फिक्स चार्ज तो सेम रहेगा, कितना उतना ही रहेगा, प्लस अब देखिए वाई हम लोग कहते हैं एक्स्ट्रा डे, तो देखिए तीन दिन तक के लिए क्या था वो फिक्स चार्ज था तीन, ठीक है। सात दिन के लिए लेती है तो तीन दिन क्या रहता है, फिक्स चार्ज रहता है, बाकी कितना दिन बचा, चार दिन, ठीक है। तो चार दिन का कितना रुपया होगा, तो हम लोग का एक दिन का कितना है, वाई है, तो फोर डेज का कितना हो जाएगा, फोर वाई हो जाएगा, इक्वल टू कितना हो जाएगा, दोनों को ऐड करके बताएंगे तो ट्वेंटी सेवन रुपये टोटल लेता है, ट्वेंटी सेवन रुपीज़ टोटल लेता है, तो दोनों को कितना हो जाएगा, इक्वल टू ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन बन गया, इसी प्रकार सेकंड निकालेंगे, फिक्स चार्ज तो सेम रहेगा, ठीक है, सूजी के लिए भी प्लस, ठीक है। अब वाई देखिए वो कितना दिन के लिए बुक लेती है, टोटल फाइव डेज के लिए बुक लेती है, फाइव डेज के लिए, ठीक है। तो तीन दिन तक तो फिक्स चार्ज रहता है, बचा कितना दिन, दो दिन एक्स्ट्रा चार्ज होता है, एक दिन का एक दिन का एक्स्ट्रा चार्ज हम लोगों ने कितना माना, वाई, तो दो दिन का एक्स्ट्रा चार्ज कितना हो जाएगा, टू वाई, ठीक है, और वो टोटल पैसा कितना देती है, ट्वेंटी वन रुपीज़ देती है, ठीक है। ये हम लोग का इक्वेशन नंबर टू बन जाएगा। आप चलिए इसको हम लोग क्या करेंगे, देखिए सॉल्व करेंगे। अगर हम लोग ये देखिए हम लोग का क्या है, सेम है, एक्स एक्स का कॉफिशिएंट हम लोग क्या करते हैं, चलिए इसको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करते हैं और क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। यहाँ पे लिख देते हैं सबसे पहले सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन कितना कितना लिखते हैं, चलिए हम लोग देते हैं टू फ्रॉम वन, ठीक है, वन से टू को माइनस कर देंगे तो क्या हम लोग का x plus four y equal to twenty seven, x plus two y equal to twenty one. चलिए हम लोग सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो क्या करेंगे, यहाँ पे साइन चेंज हो जाता है, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, ठीक है, अब यहाँ पे प्लस है तो माइनस, एक्स एक्स क्या होगा, दोनों कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, एक्स एक्स कैंसिल हो गया। क्या है, अब देखिए यहाँ पे प्लस माइनस माइनस कितना बचेगा, फोर वाई में से टू वाई माइनस करेंगे तो टू वाई बचेगा, ठीक है, इक्वल टू क्या बचेगा, देखिए यहाँ पे आ, प्लस माइनस माइनस, तो ट्वेंटी सेवन में से हम लोग ट्वेंटी वन माइनस करेंगे कितना बचेगा, सिक्स बचेगा। अब देखिए यहाँ पे वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा, सिक्स बाय टू, ठीक है, मल्टीप्लाई में था टू इक्वल टू किधर गया तो डिवाइड में कैंसिल हो जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, वाई बराबर कितना आ गया, थ्री आ गया। अब चलिए हम लोग वाई का वैल्यू को पुट कर देते हैं इक्वेशन वन में या टू में, चलिए इक्वेशन नंबर टू में पुट कर देते हैं। Putting the value of y in equation two, तो हम लोग का इक्वेशन टू क्या था, चलिए देख लेते हैं। इक्वेशन टू है हम लोग का x plus two y, x plus two y equal to twenty one, और हम लोग का वाई का वैल्यू कितना आया, वाई का वैल्यू हम लोग का आया थ्री, वाई का वैल्यू कितना है थ्री, तो पुट कर देंगे एक्स प्लस टू इंटू क्या हो जाएगा three equal to twenty one, x बराबर कितना हो जाएगा six equal to twenty one, x बराबर क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन, सिक्स क्या प्लस में इक्वल टू उधर जाएगा तो माइनस में, एक्स बराबर कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन में सिक्स माइनस करेंगे तो आ जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। तब हम लोग का देखिए एक्स क्या था हम लोग का फिक्स चार्ज था, फिक्स चार्ज कितना हो जाएगा फिफ्टीन रुपीज़, एक्स हम लोग फिक्स चार्ज को माने थे, और जो एक्स्ट्रा डे का चार्ज था वो कितना हो जाएगा हम लोग का थ्री रुपीज़, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। यही पूछा था एक्स्ट्रा चार्ज और फिक्स चार्ज पूछा था, तो हम लोग लिख देंगे hence the fix charge, fix charge कितना हो जाएगा, फिक्स चार्ज इज कितना रुपये है फिफ्टीन रुपीज़ एंड एक्स्ट्रा क्या हो जाएगा per day charge, per day charge is कितना हो जाएगा थ्री रुपीज़। तो हम लोग का ये आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.